दोस्तों नमस्कार, आपका अपना मैं निरंकार शर्मा आपके अपने YouTube चैनल टेक्निकल तेजस्वी किसान पर आप सभी का स्वागत करता हूं। और किसान के खेतों में दोस्तों मैंने देखी ये जो है Sprayman की 830 back rotary कैसे काम कर रही है। किसान भाई ने मुझे बोला कि शर्मा जी आप हमारे खेतों में आकर देखिए, हमारे गांव आइए। तो किसान भाई ने मुझे आमंत्रित किया। तो दोस्तों इन्होंने ये back rotary मंगवाई है Sprayman Rajson Agro Engineers company Ahmedgarh Punjab से। तो दोस्तों इसका मैं खुद किसान भाई का डेमो लेने के लिए आया हूं कि किसान क्या बुराई कर रहे हैं, क्या तारीफ कर रहे हैं, इसकी इसकी पूरी जानकारी दोस्तों मैं आपको वीडियो के माध्यम से दूंगा और इसका डेमो भी आपको मैं दिखाऊंगा। दोस्तों ये आपकी आठ सौ तीस Sprayman की जो है ये back rotary है, आप देख रहे हैं सामने इसमें टिलर ये लगा हुआ है और टायरों की क्वालिटी आप देख सकते हैं। और जानकारी लेते हैं किसान भाई से कब उन्होंने ली और कैसा ये काम कर रही है। नमस्कार जी।
नमस्कार साहब।
जो किसान भाई आपको कैमरे की नज़र से देख रहे हैं, सबसे पहले अपना छोटा सा परिचय कराइए आप अपना।
मैं सतवीर सिंह, गांव मुरीदपुर अटारी, पोस्ट गजरौला।
जी। जी। अच्छा, ये आपका गांव पड़ता है।
हाँ जी, जिला जिला अमरोहा।
जी। अब जैसे हम चौधरी साहब आपके ईख के गन्ने के खेत में हैं, गन्ने का खेत तो आपने बिल्कुल साफ कर रखा है, इसमें घास नाम की, खरपत नाम नाम की कोई चीज़ नहीं है बिल्कुल भी।
जी।
ये कैसे हुआ इसके बारे में बताइए जी।
जी जी।
क्या ये मशीन ने कराई है आपके मजदूरों से करवाया आपने?
ये सर इसमें ये इस मशीन की बदौलत है सब।
जी।
ये मशीन हम जो है मार्च में लेकर आए थे।
अच्छा, मार्च में।
हाँ, इसमें एक बार हमने मजदूरों से नलाई करवाई है, बाकी इसमें तीन चार बार इसी मशीन को जो है न, न करते रहे।
अच्छा, एक बार एक बार जो शुरू में जो है मजदूरों से करवा दी, उसके बाद में आप इसकी साफ सफाई आराम से कर रहे हो।
हाँ।
अब ये बताइए, जैसे कि आपने शुरुआत में मजदूरों से साफ सफाई कराई थी, मजदूरों ने आपकी एक एकड़ का कितना रुपया ले लिया लगभग जो है?
हाँ जी, हाँ जी। जी जी। मजदूर ले गए थे लगभग जी ये साढ़े तीन हज़ार रुपये के करीब।
जी, साढ़े तीन हजार रुपये आपने मजदूरों को एक पहली बार की इसमें जुताई कराई। तो अब ये बताइए, जैसे आप इसकी कितनी जुताई कर चुके हो लगभग?
हाँ जी हाँ। अब इसकी हम ये इस back rotary से जो है ये तीन जुताई कर दी है हमने।
हाँ, तीन जुताई की मतलब है कि आपका जो है साढ़े तीन हजार रुपये आपसे ले गए, तो नौ हजार रुपये लगभग आप इससे back rotary से बचा चुके हो। ये back rotary जो आप पे ना होती तो मजदूर तो बराबर ले जाते आपका पैसा जी।
हाँ जी, मजदूर तो वो बात आपकी सही है जी, हर नलाई पर पैसा देना पड़ता, मजदूर मिलता नहीं, मजदूर बहुत महंगा है।
क्यों मैं गलत कह रहा हूँ तो बताओ आप जी। बिल हर नलाई पे मजदूर पैसा लेते। अच्छा, मजदूर का औसत लगाते हैं तो मजदूरों की समस्या बिल्कुल बहुत ज़्यादा गंभीर है।
हम्म।
मजदूर आजकल मिलता नहीं है, बहुत ज़्यादा महंगा बैठता है हमें।
हम्म।
अब ये बताइए, जैसे कि हम आपका एक खेत बिल्कुल साफ देख रहे हैं, तो इसमें मजदूरों से करवाने में और आपको इसमें लड़ाई करवाने में कितना अंतर लगा?
इससे साहब ये तो एक बा, एक बार में जो है लगभग ये पाँच सौ पाँच सौ रुपये का जो है पेट्रोल खाता है।
हम्म। पाँच सौ रुपये का पेट्रोल डालने के बाद में आप पूरे एक एकड़ में इसमें जुताई कर सकते हो।
हाँ ये पूरा एक एकड़ ज़मीन है, एक एकड़ में पूरे में बढ़िया करके कर देता है ये।
मजदूर ले आते आपके तीन साढ़े तीन हज़ार रुपये, आपका काम हो गया पाँच सौ रुपये में।
हाँ जी हाँ।
तो ये बताइए मशीन आपको ये कैसी लगी अब ये?
मशीन ये बढ़िया है जी अपना, ये पेट्रोल से चलती है।
डीजल से चलती है पेट्रोल से चलती है ये? अच्छा, अब हम इसके टायर बड़े काफ़ी लंबे देख पा रहे हैं, कैमरामैन दिखा दें थोड़ा सा जो है। किसान भाइयों देखिए टायर इसके काफ़ी बड़े हैं। और ये बताइए गियर कितने हैं साहब इसमें जो है?
इसमें सर ये तीन गेयर हैं।
अच्छा, तीन गियर हैं।
हाँ जी।
आप इस्तेमाल कौन सा ज़्यादा गियर करते हो लगभग जो है इसमें गन्ने के खेत में?
इसमें ये गन्ने के खेत में ये दूसरे गेयर में ज़्यादा चलती है।
अच्छा, दूसरे गियर में ज़्यादा चलती है। तो पेट्रोल का लगभग क्या हो सकता है सर जो है?
पेट्रोल का तो जी ये इस समय वही है आठ सौ नौ सौ के करीब ले रही है इस समय अभी सर्विस नहीं हुई है।
अच्छा अच्छा अच्छा, सर्विस नहीं हुई है तो।
हाँ कंपनी वाले तो इसका बता रहे हैं और कम लेगी।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो आप इसकी सर्विस वगैरह टाइम से करोगे तो जो है इतना ही लेगी जो बता रहे हैं वो।
हाँ तो
तो आप ये बताइए जैसे कि हम इसके ये सिस्टम देख पा रहे हैं, ये क्या चीज़ है साहब ये?
हाँ जी हाँ। ये सर ये इसका ये जो rotary का है गेयर, हाँ न्यूट्रल करने का लगाने का है ये।
हम्म, अच्छा, गियर सिस्टम है ये जी। और ये क्या साहब है, ये क्या चीज़ है जी?
ये इससे जो है बैक हटा सकते हैं हम।
अच्छा, बैक पीछे को चला सकते हैं हम?
हाँ जी ये बैक हट जाएगी इससे।
अच्छा, एक बार चल हटा के दिखाइए थोड़ा सा। ये आपने बैक गियर लगा दिया भाई जी हैं?
जी हाँ ये बैक है।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो बैक भी बढ़िया स्टार्टिंग करके किसान को बिल्कुल परेशानी नहीं होगी मतलब।
बैक भी हाँ जी कोई दिक्कत नहीं है मोड़ने में, ये बैक वैक हटा के आराम से आसानी से मोड़ सकते।
अब तो ये बताइए जैसे किसान भाई इसमें सेफ्टी क्या बढ़ते हैं जो उसे किसान भाई ने ले ली, कुछ तो ऐसे होते हैं कि जो है आ, ले आए और जो है चल, चलानी शुरू कर दी, ना सीएल देखा ना कुछ देखा। तो आपने जैसा लेकर आए आप जो है अहमदगढ़ Punjab से, तो आपने आकर इसमें क्या क्या काम करा पहले ये बताइए थोड़ा मेरे किसान भाइयों को, क्योंकि आप किसान हो, आप पे विश्वास करेंगे किसान भाई।
हम्म। इसमें इसमें साहब सबसे पहले तो हमें जो है गेयर बॉक्स का ऑयल डाला है अपना, वो चेक करा है।
अच्छा अच्छा अच्छा, बिल्कुल जी बिल्कुल
और सर उसके बाद जो है इंजन ऑयल जो होता है मोबिल बोलते हैं वो चेक करा है।
जी। अच्छा जी।
और एयर में थोड़ा सा मोबिल डलता है वो डाला है।
अच्छा
और बाकी अपना नट बोल्ट टाइट करने के बाद जब हमने ये ओके करी है चलाइए।
अच्छा, ओके कर लिया।
हाँ जी।
अच्छा, बिल्कुल सेटिंग बिल्कुल वहाँ से कंप्लीट होगी, टायर पायर खींच लिए हैं, ये टायर खींचे आते हैं।
हाँ जी टायर नहीं टायर पायर सब हमने ये अपने खींचे हैं।
अच्छा, अब मैं बात करता हूँ इसके रूटावेटर की, ये जो है ये बताइए रूटावेटर जैसा आपको कैसा लगा ये, मतलब इसमें धार कितनी बढ़िया हो गई है, शुरुआत में कम थी?
शुरुआत में तो जी बहुत ही हल्का वैसा था, बहुत मोटी खुरपी थी इसकी।
अच्छा, चलाते हुए बढ़िया हो गई।
हाँ ये जैसे जैसे चल रहा है बढ़िया कर रहा है, ज़मीन में घिस रही है ना चक्कू की तरह धार जो है इसकी बढ़िया हो रही है।
हाँ हाँ जी जी। अच्छा, अब मैं बात करूं चौधरी साहब, ये बताइए सबसे पहले आप अपना, आप कितनी खेती करते हो लगभग गन्ने की कितनी खेती करते हो, और इसके अलावा आपके पास कौन कौन सी खेतियां हैं? जी।
गन्ने की साहब मेरे पास जो है ये लगभग पाँच छः एकड़ है गन्ना।
अच्छा जी,
और उसके अलग जो है लगभग एक डेढ़ बीघा पपीता है, पपीते की खेती भी कर रखी है थोड़ी सी।
अच्छा, पपीते की खेती, देखो आपके पास तो गन्ना है, तो किसान भाई मेरा ये चाहेगा कि ये और खेतियों में भी काम करेगा क्या?
हाँ जी।
जैसे मानकर पपीता आपने बताया, पपीते में क्या चलाते हो आप इसे?
हम्म हम्म। पपीते में बहुत बढ़िया साहब, पपीते में भी इतनी घास हो जाती थी, बहुत बढ़िया। जब से इसे लेकर आए हैं हम, बहुत ही बढ़िया हो रहा है।
जी जी।
घास बिल्कुल नाम की नहीं होती, मतलब आठ दस दिन में हम इसे निकाल देते हैं पानी देने के बाद।
अच्छा, तो सर ये बताइए मुझे, आप पपीते के खेत में क्या चल, चलाकर दिखाओगे इसे? क्योंकि किसान भाई चाहेंगे कि भाई हमें तो चला के दिखाओ। जी।
हाँ सर, चलिए आप पपीते के खेत में भी दिखाएंगे हम इसको। आप जो जहाँ जैसा जैसा जो हमारे पास खेती है हर उसमें दिखाएंगे। अब फिलहाल हम पपीते में दिखाते हैं आपको।
अच्छा।
यहाँ का तो आपने देख लिया ये, अब चलते हैं, चलो पपीते के खेत में दिखाएंगे।
जी जी। चौधरी साहब, आपने मुझे गन्ने के खेत में भी चलाकर दिखाया, अब पपीते के खेत में भी मैंने चलता हुआ आपका देखा, बड़ा शानदार है पपीते के खेत में आपने डेमो दिया, बड़ा बेहतरीन चल रहा है।
जी।
अब हम दोबारा गन्ने के खेत में आपके आ गए हैं। अब ये बताइए, जैसा मेरा किसान भाई से लेना चाहे तो क्या प्रक्रिया है? आप गए लेने के लिए, आपके यहाँ ऑनलाइन मंगा लिया, क्या ऐसा करा आपने? ये जानकारी आपको कहाँ से हुई इसके बारे में?
सर, हम तो इसे जो है पहले ये हमने ये अपने उस पर मोबाइल चैनल पर देखा था ये, उस पर जो आता है इसका यूट्यूब पे, और उसके बाद फिर हम ये ऐसे देखने गए, वहाँ कंपनी पहुँचे, वहाँ दे अहमदगढ़ पंज जी हाँ, Rajson agro engineer company Ahmedgarh Punjab में।
अच्छा अच्छा अच्छा, यूट्यूब पे। जी जी जी। अहमदगढ़ Punjab में Rajson Agro Engineers कंपनी में है। अच्छा, Agro Engineers company में जो इनका इनका ब्रांड जो इनका ब्रांड नेम है वो Sprayman के नाम से है, क्योंकि बहुत पुराना काम है इनका, छत्तीस साल से लगातार ये काम कर रहे हैं।
हाँ ये सब, हाँ Sprayman है तो।
जी जी। अब सर ये बताइए, जैसे कि मैं ये देख पा रहा हूँ होंडा लिख रहा है, आगे लिख रहा है Sprayman, तो ये तो समझ में आएगा कि ये तो Sprayman तो इनका ब्रांड नेम है। और तो ये बताइए होंडा, क्या इसमें होंडा का इंजन है?
हाँ जी, ये जी होंडा कंपनी का ही है, होंडा का ही इंजन है ये।
अच्छा अच्छा, होंडा कंपनी के साथ डील करते हैं ये।
हाँ जी हाँ जी हाँ।
आपको ये बताइए, इंजन में कोई शिकायत तो नहीं लगी?
इंजन में इस समय तो कोई शिकायत नहीं है इसमें, बाकी जैसा हम चला रहे हैं इसमें इस समय तो बिल्कुल बढ़िया चल रहा है जी।
कोई दिक्कत नहीं? बिल्कुल बहुत बढ़िया चल रहा।
हाँ
तो जैसे हमारे किसान भाई आपकी बात मानेंगे, सलाह मानेंगे, तो ये बताइए क्या वो लेने ले लें इसे और फसलों के लिए? तो जैसे पपीते में आपने बताया चला कर दिखा दिया, तो कितनी फसलों में हम चला सकते हैं इसे लगभग, ये बताइए, क्योंकि अलग अलग जो है देश, मतलब अपने पूरे भारत में अलग अलग खेती होती है।
हाँ जी हाँ। ये सब हमें
ये बताइए कौन कौन सी फसलों में चला सकते हैं, जैसे कि आपकी खूड़ वाली खेती।
देखो जी, हमारे पास तो ये एक तो गन्ना है, पपीता है और मेंथा है।
हाँ जी।
मेंथे में भी चला सकते हैं इसको।
अच्छा, मेंथे भी चला सकते हैं?
हाँ जी, मेंथे में बहुत बढ़िया चलता है ये।
अच्छा अच्छा अच्छा
और बाकी यही तीन चार फसलें हमारी ये बोझती हैं यहाँ, इनमें तीनों तीन चार फसलों में बड़े आराम से चला सकते हैं इसको, बहुत बढ़िया चलता है, बिल्कुल ले सकते हैं संतुष्ट होकर।
जी। अच्छा, किसान भाई ले सकते हैं।
हमें तो जी बहुत बढ़िया लगा ये, और हमें तो इससे बहुत खुशी हुई है, इसे लेकर आए हैं, हमारा पैसा बच रहा है।
जी जी
मजदूर तो बहुत पैसे ले जाते हैं।
जी जी जी।
तो
आप ये बताइए, लगभग आप जो है अपने खेत में पूरे साल के इस टाइम तो नराई गुड़ाई रहेगी जब तक देखो बरसात ऋतु नहीं आएगी और गन्ना ये हमारा इतना इतना हो जाएगा तो इसमें आप निकालते रहेंगे।
हाँ जी, जब तक बरसात होगी तब तक चलता रहेगा। जी।
लगभग आप इसमें जो है कितनी बचत कर सकते हो बैलों के मुकाबले, क्योंकि देखो बैल तो रखेगा आदमी तो उनका केवल यूज जो होता है गन्ने की खेती तक रह गया।
जी हाँ।
आजकल बैलों का जो है चलन जो है कम हो गया है। तो जी जी।
हाँ जी हाँ, आपकी बात बहुत बढ़िया है साहब। बैल तो जब तक रहेंगे वो तो खाते ही रहेंगे, वो चलो या ना चलो।
अच्छा। जी जी जी।
और ये जो है ये जुताई करेगा तो खाएगा, नहीं तो घर खड़ा है।
<laughs> अच्छा अच्छा अच्छा।
ये सबसे बढ़िया हमें ये लगता है। और साहब ज़्यादा मैं जानता नहीं, इसमें एक एकड़ ज़मीन में इतना पता है मुझे, ये ज़्यादा से ज़्यादा जो है दो हज़ार रुपये का पेट्रोल खा जाएगा।
हम्म। अच्छा।
और मजदूर किस कम से कम इसमें दस हज़ार रुपये ले जाते इसकी नलाई ढसाई के यहाँ, कम से कम दस हज़ार रुपये।
अच्छा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा।
तो इसमें हमें काफ़ी बचत इससे लग रही है।
जी।
ये बहुत बढ़िया है, ये Sprayman कंपनी का जो है बहुत बढ़िया आइटम है।
अच्छा।
हाँ जी, ये सबसे अच्छा हमें ये लगा।
अच्छा, व्यवहार कैसा लगा आपको इनका जो है?
ये बहुत बढ़िया साहब, बहुत ही बढ़िया। हम जब वहाँ संपर्क करा तो बहुत बढ़िया इन्होंने हमारी आओ बैठ करी है और सब चीज़, हर चीज़ बहुत बढ़िया संतुष्टि से इन्होंने समझाया, ये चीज़ हमारी ऐसी है, ऐसे है।
हम्म। जी जी। आपको
जब हमें ये पसंद आ गया तो हमने इसको जो है ख़रीदने का उनसे वो करा संपर्क।
देखो, मैं किसी कंपनी का नाम तो नहीं लूंगा, लेकिन कुछ कंपनियों वाले ऐसे भी हैं जो क्या मान के चलो आपको जरूरत थी back rotary की और आपको बढ़ा रहे हैं वो कुछ power weeder, तो power weeder की जो है चौड़ा सिस्टम होता है, तो आपको जरूरत back rotary की थी।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी, हाँ।
आपने बताया कि मैं साहब मुझे तो गन्ने में चलाना है, क्योंकि मैं उस समय आप मैं भी अहमदगढ़ में था, उस समय वीडियो शूट करने के लिए गया हुआ था।
हाँ जी। जी जी जी।
तो आपको जिस चीज़ की ज़रूरत थी वो चीज़ आपको दी उन्होंने, इसमें ये समझाने में आपको सफल रहे नहीं, ये बताइए।
हाँ। नहीं, ये Sprayman कंपनी वालों ने जो हमने उनसे बताया कि हमारी इतने इंच पर गन्ना बिकता है और ये मेंथे की खेती होती है, उस हिसाब से हमें इतने इंच की दूरी का back rotary चाहिए।
हम्म। अच्छा।
इनको हाँ जी मिल जाएगी, उन्होंने बढ़िया।
जी।
और हमने ये कहा कि भाई कंपनी का इंजन होना चाहिए, होंडा कंपनी का।
अच्छा।
इनको जी होंडा कंपनी का ही देंगे।
हम्म।
और एक दो जगह कंपनी में गए हम, लेकिन वहाँ हमें संतुष्टि नहीं मिली उस हिसाब से जैसी होनी चाहिए थी।
हम्म। संतुष्टि नहीं मिली। अच्छा, अब आपने कहा कि इंच के हिसाब से, अब मैं बात करता हूं आपके गन्ने की दूरी, कैमरामैन दिखा दें भाई जी थोड़ा सा, कितनी दूरी है आपकी गन्ने की, गन्ने की से गन्ने की दूरी?
ये लगभग ये दूरी जो है ये अट्ठाईस इंची के आसपास है जी।
हम्म। अच्छा, और back rotary तो मुझे थोड़ी सी कम लग रही है आपकी, तो बिल्कुल आ,
ये back rotary जो है ये छब्बीस इंच में है इस समय।
तो बिल्कुल आपके सम, देखो आपका जो ये ये गन्ना देख रहा हूं मैं, ये भी नहीं, ये बिल्कुल नहीं टूट रहा है बिल्कुल भी।
हाँ जी, ये नहीं टूट रहा है जी भाई, इसमें बिल्कुल फिट होकर चल रही है। अगर इससे चौड़ा करना होता तो उस, उन्होंने इसका सिस्टम और दिया है, वो उनतीस इंची तक हो जाती है इसे और।
हाँ, मतलब इसे आप छोटा बड़ा भी कर सकते हो वो।
हाँ छोटी बड़ी, अभी ये छोटी है लेकिन बड़ी कर सकते हैं, उनतीस इंची तक हो, हो सकती है जी।
हम्म।
ये तीस इंची तक का गन्ना जुड़ जाएगा।
तो तो साहब वो कैसे करोगे आप, ये बताओ मुझे थोड़ा सा।
इसका जो ये back rotary है इसमें इसका वो है बोल्ट कसे जाते हैं सिस्टम।
हम्म। अच्छा, बोल्ट कसे जाते हैं।
हाँ हाँ, दोनों साइडों को ये बढ़ बढ़ जाती है। ये जो है इसमें यहाँ बोल्ट कर देते हैं, इन्हें खोल कर दूसरा सिस्टम लग जाता है इसका।
अच्छा। जी जी। अब चौधरी साहब मैं बात करता हूँ, किसान ने सब कुछ देख लिया, आप पे विश्वास भी कर रहे हैं कि आप किसान हो, क्योंकि किसान पे विश्वास करता है, कंपनी वाला सोचता है कि ये तो कंपनी का आदमी है, अपना माल बेच रहा होगा, लेकिन आप पे विश्वास करेंगे।
जी। हाँ।
अब ये मुझे बताओ कि आपने इसकी गारंटी वारंटी कितनी मिली है आपको इसकी जो है?
इसकी गारंटी जी उन्होंने एक साल के लगभग दी है जी।
अच्छा अच्छा, इसकी और जैसे कुछ दिक्कत हो जाए पार्ट्स वगैरह की तो मिल जाएंगे वहाँ से पार्ट्स आपको?
हाँ। हाँ जी, वो पार्ट्स के लिए भी उन्होंने सब बोला है, अगर कोई दिक्कत होती है तो आप फ़ोन करके हमारा वो जो मिस्त्री है, हाँ वो मिस्त्री घर पर ही आएगा, जो इसका पार्ट वगैरह गिरेगा उसका पैसा देना पड़ेगा।
हाँ, नंबर दिए गए हैं जी। जी। किसान भाइयों, मैं आपको डिस्प्ले पर भी नंबर दिखाऊंगा, जो आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, और कंपनी के नंबर मैं आपको लगातार शो करूंगा, और पूरी बेहतरीन इसकी सर्विस है। तो चौधरी साहब ये बताओ, आपका बढ़िया आपका खेत दिख रहा है मुझे लग रहा है, देखो बिल्कुल साफ, मैं मैं कैमरामैन से चाहूँगा देखिए कितना साफ सफाई का खेत है चौधरी साहब का, बिल्कुल गन्ना बिल्कुल बड़ा बेहतरीन साफ है आपका गन्ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं लग रही मुझे जो है।
जी, हमने ये कई बार जोत दिया है, इस वजह से ही साफ है। ये सर इस rotary का ही कमाल है यहाँ।
अच्छा
हाँ, ये अगर ये ना होती तो घास होता, मजदूर मिलते नहीं है यहाँ पर, मजदूरों की बहुत समस्या है।
अच्छा, अब मैं अच्छा, जैसे कि हम पड़ोसी आपको देखने आते होंगे तो क्या तारीफ करते हैं इसकी, क्या बुराई करते हैं, बताओ थोड़ा सा।
हाँ जी, तारीफ देख कर तो लोग यूँ कहते हैं यार ये तो बहुत बढ़िया सिस्टम है, ये कहाँ से लाए हो?
<laughs> अच्छा,
मैंने कहा भाई हाँ बढ़िया तो है भाई, बढ़िया की वजह से तो हम लेके ही आए हैं।
आप बता।
मैंने कहा अपना गन्ना वन्ना कमाएंगे भाई।
अच्छा अच्छा, देखो किसान की जो होती पूंजी होती है भाई, उसकी जो है खेत होता है, जो खेतों में घास हो जाएगी तो किसान को क्या प्राप्त होगा।
हाँ जी,
मैं तो देखो साहब बड़ा खुश हूँ कि आपके यहाँ मैं गांव में आया, घर पे आया, आपने देखा भाई शर्मा जी देखो हमारे खेत देखो, हमने कितना लाभ लिया इससे, मुझे बड़ी संतुष्टि हुई।
कुछ नहीं जी।
तो साहब ये बताओ, मेरा किसान भाई चाहता है कि इस आप जो मार्च में लेकर आए थे कितने रुपए का लाए थे आप इसे जो है?
ये सर हमारा एक लाख बीस हज़ार का घर आकर पड़ा था जी।
अच्छा, घर आकर पड़ा आपको जो है।
हाँ जी, वहाँ हमने कंपनी को ही दिया था जो पैसा दिया था, बाकी हमने कोई पैसा इसका नहीं दिया है।
मैंने कई कंपनियों में ऐसा देखा है कि ट्रांसपोर्ट का चार्ज उन्हें खुद देना पड़ता है, आपको तो देना नहीं पड़ा साहब?
नहीं सर, हमने कोई नहीं दिया, हमने ट्रांसपोर्ट वालों को अपनी वो जो पेपर होता है वो दिखा दिया है, भुगतान वाला।
हाँ, तो क्योंकि मैं तो आप जो भी, क्योंकि कंपनी वाले बता देते हैं कुछ और, निकलता कुछ और, आप सच्चाई बताओगे मुझे आज देखो।
नहीं सर, ये कंपनी की सच्चाई है, मैं भी सच्चाई से बोल रहा हूँ। कंपनी के पास पहुँचे हैं हम, जब हमें विश्वास हुआ है, कंपनी वाले बहुत बढ़िया आदमी लगे हमें, बहुत ही बढ़िया।
जी। हम्म। अच्छा।
उन्होंने बोल दिया था कि हम आपका वहाँ पहुँचा देंगे, हमने वहाँ उन्हें भुगतान करके और हमारा जो है ये आठ दिन के अंदर जो है ट्रांसपोर्ट से ये आ गया था।
जी। अच्छा, आठ दिन के अंदर आपके पास में आ गया हो और जो है आपने वो आधा जो बचा पेमेंट था आपने कर दिया।
हाँ जी, हाँ वो बचा पेमेंट हमने वो कर दिया था उनका, और ये हमने छुटा कर ले आए थे अपने घर।
अच्छा अच्छा अच्छा, ट्रांसपोर्ट से छुटा के ले आपने अपने घर लिया है।
हाँ जी हाँ।
तो किसान भाइयों, आज आपने देखी कितनी अच्छी जानकारी चौधरी साहब ने दी है। किसान चाहे तो अपने खेतों में सोना उगा सकता है और जो मेहनत ना करे किसान भाइयों तो घास ही उसके खेत में पलेगी। तो दोस्तों आज मेरा वीडियो दिखाने का आपको उद्देश्य था, किसान भाई बहुत ही उत्तम किसान हैं और बेहतरीन अपनी खेती कर रहे हैं। आप खेतों में देख रहे हैं हरे इनके जो है खलिहान पड़े हुए हैं, बहुत शानदार खेत हैं। और चौधरी साहब कह रहे हैं कि लगभग हम जो जो मजदूरों को पैसा देते वो हम अपनी बच्चों की शिक्षा में पैसा लगाएंगे, ना कि हम जो है अपना पैसा वेस्ट वेस्ट करेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, नंबर आपको डिस्प्ले पर मिल जाएंगे, इसे ले सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान। धन्यवाद।